नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? I hope so अच्छे ही होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और मैं सुबह उठ गई हूँ। टाइम हो रहा है साढ़े पाँच बजे, दिन है फ्राइडे। दिन की शुरुआत हो रही है गर्म पानी से, थोड़ी सी एक्सरसाइज के बाद गर्म पानी। और ये बिल्कुल तसल्ली से आराम से बैठ के आप पिएँ, जैसे मैं पी रही हूँ, क्योंकि सुबह का समय ऐसा होता है कि वैसे तो भाग दौड़ वाला होता है, लेकिन आप वर्किंग नहीं हैं तो घर में ही हैं, तो आप सुबह आधा घंटा अपने आप को दें, थोड़ी सी एक्सरसाइज करें या कुछ भी करें, पर घूमें टहलें, बाहर जाएं, जो भी करना है। लेकिन आप जब पानी पिएं तो थोड़ा सा आराम आराम से। और ये बड़ी बोतल है तो इसमें मैं एक साथ ही गर्म करके ले आई थी। इसमें समथिंग तीन गिलास के आसपास पानी आ जाता है, तो मैं इसको एक बार में भर लेती हूँ और पूरा कंप्लीट करती हूँ इसको, क्योंकि सुबह आप जितना अच्छा पानी पिएंगे आपकी बॉडी अंदर से उतनी ही अच्छी क्लीन होगी। तो ये मेरा डेली का रूटीन है, मैं पानी ज़रूर पीती हूँ सुबह, इसको एक बार भर के पूरा, और उसके बाद भी मैं पूरा दिन में लगभग तीन लीटर के आसपास पानी पीती हूँ। और जो लोग पानी नहीं पी पाते प्लेन, उनके लिए भी एक अच्छा विकल्प है कि आप उस पानी में कुछ भी डाल के रख लें और उसको पीते रहें, तो इस बहाने आप पानी पी पाएंगे अधिक। और पानी पीने के बाद मैं लगाऊंगी थोड़ा सा सामान। कल मैं मेरठ गई थी, वहाँ से भी कुछ सामान लेके आई हूँ घर का, और मेरठ इसके मोदी नगर की मार्केट से भी कुछ सामान आया है। कुछ किचन का है, कुछ किचन का ही है ऑलमोस्ट तो, क्योंकि राशन तो किचन में यूज होता है। एक दो सामान थोड़ा सा वैसा है। एक केक टिन लेके आई थी चकोर वाला, तो बाकी सब चीज़ें हैं। और मैं अभी आपको दिखाऊंगी ये करने के बाद। मैंने सोचा पहले मैं आराम से पानी पी लेती हूँ थोड़ा सा, उसके बाद लगाऊँ, क्योंकि उस काम में लगने वाला है डेढ़ से दो घंटा, क्योंकि सारा सामान अलग-अलग करना है, फिर उसको सेट करना है। दालें सब डब्बों में भर के रखनी है, मसाले भी सब डब्बों में भर के रखने हैं, तो इसलिए तो थोड़ा सा रिलैक्स करके फिर मैं उस काम में लग जाती हूँ। और बच्चे अभी सो रहे हैं, हो सकता है जब तक मैं सामान लगाऊँ तो शायद उठ जाए कोई सा, अभी तो दोनों सो ही रहे हैं। तो और, और जो मैं वीडियो डाल रही हूँ, पता नहीं आप लोगों को पसंद आ रही है नहीं आ रही है, क्योंकि आजकल लोग ना होम व्लॉग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। होम व्लॉग से मतलब आप अपने पूरे दिन में क्या-क्या करते हैं, दिनचर्या एक तरह से अपनी यूट्यूब पे शेयर करना, तो वो चीज़ें आजकल बहुत ज़्यादा चल रही हैं। हम जैसी मैं डाल रही वीडियो, सिंगल डिश बना के डाल दी या आप शॉपिंग की डाल दी, उस तरह का पता नहीं आपको कैसा लगता है या जो भी है।
अगर आपको पसंद नहीं आए तो प्लीज़ आज कमेंट, आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर पसंद नहीं आ रहा तो कोशिश करूँगी कुछ और बेहतर करने की। तो अब मैंने काफ़ी रिलैक्स कर लिया है, तो चलिए अब लग जाते हैं काम पे, और काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आराम बहुत हो गया है। तो अब ये सारा सामान मैंने यहाँ रख लिया है निकाल के सब। अब इसको मैं कर देती हूँ शुरू लगाना। पहले मैं इसको ना सबको डिवाइड करूँगी कि क्या सामान किधर रखने का है, सब निकाल के उसके बाद मैं लगाऊँगी। ये मैं नैपकिन लाई है, मेयोनीज है, ये सब ना मैं बड़े पैक लेके आती हूँ ताकि ना बीच बीच में फिर भागना ना पड़े। तो ये बैग और जो ऑरेंज वाला बैग रखा है, ये दो बैग आए हैं कैंटीन से। मतलब बैग क्या, जो इनके अंदर सामान है वो कैंटीन से आया है। बिस्कुट, नमकीन है और ये आ, क्या बोलते हैं इसको, शैम्पू वगैरह है, साबुन है, ये सब चीज़ें वहीं से आई हैं। कुछ मसाले भी मैं लाई हूँ, कुछ दालें लाई हूँ वहीं से। ये केक टिन और एक चाय छन्नी लाई हूँ, चाकू एक। ये धूप बत्ती वहाँ बहुत अच्छी खुशबू की मिलती है कैंटीन में, तो धूप बत्ती भी वहीं से आई है। जो कैंटीन से इजीली मिल जाता है वो कैंटीन से लाए हैं, लेकिन कैंटीन वालों ने ना राशनिंग कर रखी है कि आप इससे ज़्यादा नहीं ले सकते, तो इसलिए वहाँ से जो मिला वो वहाँ से, बाकी लोकल मार्केट से आया है। दो सिल्वर फूल लाई हूँ। ये एक रिफाइंड का पैकेट किसी साथ चीज़ के साथ फ्री मिला था। पोहे के भी मैं दो पैकेट लाई हूँ, ये भी कैंटीन से आए हैं। नमकीन, ये मैगी के पैकेट भी आ गए हैं। और सामान ना मंथ में एक ही बार आता है, कई बार ये सामान डेढ़ महीना भी चल जाता है और दो भी चल जाता है, क्योंकि तीन ही मेंबर हैं, वो तो कभी-कभी आते हैं। और ये देखो दालें हैं ऑर्गेनिक, दालें बहुत अच्छी थी वहाँ पे, महंगी तो थी, बात मार्केट से महंगी हैं दालें कैंटीन में, पर मतलब ऑर्गेनिक हैं तो मतलब इनका वो भी बेनिफिट है। टॉफ़ी के पैकेट लाई हूँ मैं, चाय पत्ती के भी दो पैकेट लाई हूँ। और ये जितनी वो पाँच या छः किलो उन्होंने दी है कि इससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते, तो इतना सामान तो कैंटीन से आया है। और इस बैग में मैं सारा सामान लाई हूँ मोदी नगर की लोकल मार्केट से। ये भगवानगंज मंडी है में जो एक ग्रोवर की दुकान है, उनके यहाँ से हमारे यहाँ राशन आता है, तो ये वहीं से आया है। मैं पर्चा दिया आई थी उनको बना के, उन्होंने घर भिजवा दिया है। चीनी का कट्टा भी और बाकी ये जो भी सामान, दालें रह गई थी कुछ, क्योंकि दालें तो कितनी तरह की होती हैं, छोले वगैरह, चने, ये सब चीज़ें, तो मंथ में एक ही बार आता है, तो जो नहीं आया था वो मैं उनके यहाँ पर्चा दिया है, उन्होंने भिजवा दिया है। ये दो मैं सेवई के पैकेट लाई हूँ, इनसे बहुत अच्छा एक स्वीट डिश बनाऊँगी। ये फूल मैदा है। ये गरम मसाला मैं साबुत ही लाती हूँ, घर में पीसती हूँ खुद।
गरम मसाला और लाल मिर्च और साबुत धनिया, इसमें लाल मिर्ची है और ये है धनिया। ये तीनों चीज़ मैं सुखा कर और पीस कर रख लूँगी। तो ये ऐसा ही मैं करती हूँ, जब भी आता है मैं घर में ही पीसती हूँ इनको, क्योंकि मुझे मार्केट की पिसी हुई पे थोड़ा ना विश्वास सा नहीं होता। और बल्कि मेरी जो पिछली बार लाई थी वो पिसी हुई रखी भी होंगी अभी, लेकिन मैं अभी राशन आया था तो ले आई, फिर बीच में जाना पड़ता है। जो जिस जिस चीज़ की भी रिक्वायरमेंट थी वो सब चीज़ मैंने मंगा ली है, क्योंकि भाई घर है, घर में सभी चीज़ चाहिए होती है। ये बेसन भी राजधानी का आ गया है और ये आई हैं दालें, काले उड़द, ये जो भी दालें रह गई थी वो सब ग्रोवर के यहाँ से आई है। ठीक है, तब ये हो गया खाली। अब इस सबको ना सारा सामान लगाना है किचन में। तो अब देख लेते हैं कि पुराना क्या-क्या रखा है, उसके बाद शुरुआत करते हैं लगाने की। तो इसमें मैं अब चेक करूँगी कि किसी की डेट एक्सपायर तो नहीं हो रही है किसी चीज़ की, तो वो सब चेक करके मैं तभी इन्हें रखूँगी, क्योंकि पुरानी चीज़ें आगे रखनी होती हैं और नई पीछे, ताकि पुरानी यूज हो जाए। हालाँकि हालांकि मसालों के पैकेट में वही वाले लाई हूँ जो ख़त्म हो रखे थे, जो रखे हैं मेरे पास वो नहीं लाई हूँ। अब मैं सारे मसालों वसालों के पैकेट इसी में रख दूँगी, क्योंकि इस टोकरी में मसालों के ही पैकेट रहते हैं जो एम डी एच वगैरह के होते हैं। और जब इस तरह रखे रहते हैं ना, आपको घड़ी घड़ी भागना नहीं पड़ता मार्केट के लिए। देखो सामान पैसे उतने ही खर्च होने हैं, आप एक बार कर लो या रोज़ रोज़ कर लो। तो आप एक बार ले आओगे तो उस चीज़ से बच जाते हैं कि आप ख़त्म हो गया, अरे ला दो, अरे ला दो, अरे ला दो। कई बार आ पाता है सामान, कई बार नहीं पाता। अगर आप एक बार ला के रख लेते हो ना, तो फिर आप उस चीज़ से छूट जाते हो कि कोई ला के देगा तब आपका काम होगा। पैसे उतने ही खर्च होने हैं, आप एक साथ लाओ या एक एक करके मंगाओ। तो ये सब चीज़ें तो मैंने इसलिए रख दी हैं और अब इस टोकरी में मैं रख लेती हूँ। देखो मैंने ये मिर्च पीस के रख रखी है इसमें हल्दी के साथ ही, अभी मेरे पास ये रखी हैं, अभी इन्हें मैं सुखा के रख लूँगी, थोड़े दिन बाद पीस लूँगी। अब इसमें जो भी सामान है ये चेक करके मैं इनको निकाल लूँगी और इसमें बाकी सामान लगा दूँगी। और पूरा कैप्चर करना मुश्किल था तो इसलिए अब मैं थोड़ा थोड़ा आपको दिखा रही हूँ। ये सब मैंने लगा दिया है क्योंकि बार बार कम कैमरा सेट करना पॉसिबल नहीं होता। देखो ये जो एक बोतल वाली रैक्स है उसमें मैंने ऊपर मसाले रख रहे हैं, नीचे सारी बोतलें रखी हैं। सॉस की है, रूह अफ़ज़ा, विनेगर, टमाटो, ये सॉस ग्रीन वाली, रेड चिली सॉस, सब सॉस इसी में रखी हैं। और ऊपर ये सारे इसमें मसाले रखे हैं। सौंफ होगी, राई होगी, काला नमक हो गया है, चाट मसाला, ये सब चीज़ें और ये छोटी से छोटी चीज़ मैं यूज करती हूँ। देखो ये इनो की शीशी खाली हुई थी, मैंने इसमें स्टिक रख दिया, इसमें इनो रखा है। ये पीतल साफ़ करने वाला ब्रासो है, ये यहाँ पे एसेंशियल ऑयल है। तो ये साइड में खाली जगह थी तो इसमें मैंने छोटे सामान रख दिए हैं। तो इस तरह मैं अपना ऑर्गेनाइज करती हूँ। और पूरी रसोई तो मैं कैसे रखती हूँ ये आपको अलग वीडियो दूँगी मैं। और दालें मैं सब इस तरह स्टील के डब्बों में रखती हूँ, इन पे सब पे चिट लगी हुई है। और इनमें अपना दो किलो के अकॉर्डिंग है ये कि एक डब्बे में दो किलो दाल आ जाती है, तो इसलिए मैं सभी दालें इन्हीं में रखती हूँ। और ऊपर जो बास्केट रखे हैं, बाकी चीज़ें इसमें रखी हैं, जब ज़रूरत हो तब निकाल लें। तो आज मैं बना रही हूँ कढ़ी। तो छान लेते हैं मट्ठे को। ये मलाई से बना हुआ मट्ठा है तो इसलिए मैं इसको छान रही हूँ, क्योंकि छानना थोड़ा सा ज़रूरी है क्योंकि मलाई का बना हुआ है। और ये कुछ मैंने ताज़ी दही बनाई थी, इसको भी मैं छान लूँगी इसमें। तो ये छन के तैयार है। अब इसमें डाल लेते हैं बेसन, और कुछ बेसन मैं निकाल लूँगी पकौड़ियों के लिए अलग। ये मैंने निकाल लिया पकौड़ियों के लिए अलग। और इसमें डाल लेते हैं कुछ सूखे मसाले। ये मैं डाल रही हूँ इसमें लाल मिर्च, दोनों में साथ साथ ही डालती रहूँगी। सूखा धनिया डाल दिया है, पकौड़ी वाले में भी डाल दिया है। अब डाल दिया है नमक, उधर पकौड़ी वालों में भी डाल दिया है। और पकौड़ी वालों में डाल लूँगी मैं थोड़ी सी कटी हुई प्याज, क्योंकि मैं प्याज डाल के बनाती हूँ पकौड़ी कढ़ी में डालने वाली। और अब मैं इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। अब मैं इसी तरह घोलती हूँ। ये मेरे पास एक विस्क है, इससे अच्छे से घुल जाती हैं सब चीज़ें, गुठलियाँ नहीं पड़ती। ठीक है, तो वो मैंने थोड़ा पतला करके घोल के रख दिया, वो सेट हो जाएगा। तब तक मैं कढ़ी घोल लेती हूँ। तो कढ़ी को भी मैं घोलने के बाद अब कढ़ाई रख रखी है साइड में, तो अब मैं पकौड़ी बना लेती हूँ पहले। तो ऐसे ही पकौड़ी, अभी तो एक ही बार छोड़ी है ये, ऐसे ही छोड़ते हुए मैं सारी पकौड़ी बना के तैयार कर लूँगी। और आप बैटर को ना ज़्यादा गाढ़ा करें ना ज़्यादा पतला, बहुत अच्छी पकौड़ी बनती है। इसमें आपको अलग से वो भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती कुछ भी, पानी वगैरह। और चाय भी बन रही है, देखो घी भी बनाना है अभी, अब कढ़ी रखी है, चलो कढ़ी छोंक देते हैं। मैंने डाल दिया मेथी डालना इसमें, और लाल मिर्च डाल दी है, साबुत प्याज डाल दी है, और ये डाल दिया है आधा चम्मच हींग। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएंगे, अभी देखो भुन गए, इसमें डाल दिया कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आप शुरू में मत डालें क्योंकि जल जाता है ये। और इसमें डाल दूंगी मैं जो मैंने मट्ठा और बेसन घोल के रखा था वो। और इसको उबाल आने तक कंटिन्यूस हम चलाते रहेंगे।
देखो इसमें बॉईल आ गया है। अब इसको खदकने देंगे कम से कम आधा पौना घंटा। आप कढ़ी को जितना ज़्यादा खदकाएंगे उतना ही वो टेस्ट अच्छा आएगा उसमें। कढ़ी में खदकने का ही काम होता है मेन, ठीक है। नहीं तो ऐसे ही कच्ची कच्ची बन जाती है, वो अच्छी नहीं लगती और ठंडी होने के बाद अजीब सी हो जाती है। और अगर आपकी कढ़ी अच्छे से खदकी होगी ना तो ठंडी होने के बाद भी इतनी टेस्टी रहेगी। और कढ़ी की पहचान होती है जब साइड में पपड़ी बननी शुरू हो जाती है तो इसका मतलब है आपकी कढ़ी पकने लगी है अच्छे से। और तो आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग देखें कि आपके पास कितना टाइम है खदकाने का उसको। देखो ये गिर गई थी और इसे तुरंत साफ़ कर दें, नहीं तो फिर सूख जाती है तो ज़्यादा मेहनत लगती है। देखो पपड़ी बन रही है साइड में कढ़ी पे अच्छे से, लेकिन अभी ये बहुत देर खदकने वाली है, अभी तो शुरुआत है खदके की इसमें। लेकिन पपड़ी अच्छे पे अच्छी सी आ रही है पपड़ी किनारे पे। इस स्टेज में मैं इसमें पकौड़ी डाल दूँगी और पकौड़ी डालने के बाद भी अच्छे से खदकेगी कम से कम आधा घंटा। तो अभी इतना कढ़ी खदक रही है तो मैं रोटियां सेक लेती हूँ। रोटियां सेकने के बाद बस फिर सब साथ बैठ के खा लेंगे। बच्चों को भूख भी लग रही थी तो मैंने चलो इतने कढ़ी पक रही है, इतने रोटियां सेक लेते हैं। अब कढ़ी रोटी भी बन रही है और कढ़ी मैं चला दूँगी। कढ़ी ऑलमोस्ट बन चुकी है, देखो कितना अच्छा टेक्सचर है इसका। इसमें मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दूँगी क्रैश करके और थोड़ा सा सौंठ पाउडर, सूखा हुआ अदरक जिसको बोलते हैं, तो ये आप थोड़ा सा गरम मसाला कहते हैं ना सूखा। और ये मैंने लिया है देसी घी थोड़ा सा गरम करके, इसमें मैंने एक चम्मच लाल मिर्च डाल दी है। तो इसका तड़का आप ज़रूर लगाएं, बहुत टेस्टी लगती है कढ़ी इसका तड़का लगाने से। और तो जैसा आपको पसंद है आप वैसा खाएं, लेकिन इससे तड़का लगाने से बहुत टेस्टी लगती है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और बताएं कि मैं ब्लॉगिंग करूं या डिशेज की ही वो डालूं रेसिपी। और देखने के लिए धन्यवाद। मिलती हूँ फिर अपनी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय फ्रेंड्स।